न्यूज़ क्लिक के दर्शकों का स्वागत है। आज खास पेशकश में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी महिला से जो पढ़ा रही हैं अमेरिका की फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी में, फ्लोरिडा स्टेट यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं एंथ्रोपोलॉजी की। आपका चोइता चक्रबर्ती बहुत स्वागत है न्यूज़ क्लिक में।
Thank you.
और हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस पिछले 10-11 सालों से आप अमेरिका में हैं, बहुत ही दिलचस्प विषय आप पढ़ा रही हैं।
जी।
आ, मैं जो आपसे जानना चाहूंगी वो ये कि जो सबसे बड़ी क्यूरियोसिटी होती है भारत में, और ख़ास तौर से 2014 के बाद से और ज़्यादा, कि जितने प्रवासी भारतीय हैं, एनआरआई हैं, उनमें इतना ज़्यादा एक कल्चर के प्रति, द सो कॉल्ड कल्चर के प्रति रुझान और इतना ज़्यादा हिंदुत्ववादी एक रुझान क्यों बढ़ा है?
हम्म। हम्म। हाँ।
ऐसा क्या लगता है आपको?
हाँ, तो मैं जो देखी हूँ यूएस में कुछ ऐसे जगह हैं, स्पेशली कैलिफोर्निया में, फ्लोरिडा में, न्यू जर्सी में, अम, वहाँ का एनआरआई जो ग्रुप है, अ, बहुत हिंदुत्व, अ, बहुत सारे हिंदुत्व सपोर्टर्स हैं। अम, और ये, ये भी देखा, देखा जाता है कि, अ, अगर आप, अ, इमिग्रेंट कम्युनिटीज़ को देखें तो आपको समझ में आएगा कि, अ, बहुत ज़्यादा नेशनल आइडेंटिटी, अ, होता है, होता है इन, अ, लोगों के बीच में। हाँ, तो, अ, वही फिनोमिनन हम देख रहे हैं, अ, among Hindus in the US. हाँ, तो अभी जो हुआ है, अम, 2016 के बाद, 2015 के बाद, ये जो, अ, ट्रम्पिज्म शुरू हुआ है, ट्रम्प का, अ, रेटोरिक जो है बहुत मिलता जुलता है हिंदू नेशनलिज्म के साथ।
हम्म।
अ, वर्ड्स डिफरेंट है, पर रेटोरिक और नैरेटिव जो आप देखते हो, अ, बहुत सारे पैरेलल्स हैं।
जैसे, जैसे मिसाल के तौर पे अगर हमारे दर्शक जानना चाहें तो उनमें क्या समानता दिखाई देती है?
कि हम तो भाई, अ, काम कर रहे हैं, हम, अ, रूल बुक है, सब रूल हम, अ, फॉलो कर रहे हैं, पर, अ, उन्नति नहीं हो रही है। क्यों? क्योंकि वो दूसरे लोग हमारे जॉब्स ले रहे हैं। दूसरे लोग कौन होते हैं? मुस्लिम्स होते हैं। दूसरे लोग जो वाइट नहीं है, नॉन वाइट, अ, पीपल, इमिग्रेंट्स होते हैं। तो, अ, ऐसा एक
खासतौर से जो अश्वेत या जो पीपल ऑफ कलर अफ्रीका और बाकी जगहों से आए हैं, उनके प्रति।
जी, people of colour, non white people, Latin Americans, black community. तो उनका, अ, ऐसा डिस्कशन है कि आप इतना काम कर रहे हो, आपका उन्नति नहीं हो रही है, मुझे पता है क्यों, क्यों नहीं हो रही है। क्योंकि आप अगर देख, अ, देखोगे, अम, अ, दूसरे कम्युनिटीज को, उनको ऐस, इन, इतना उन्नति कैसी हो रही, कैसे हो रही है, अ, क्योंकि, अ, गवर्नमेंट उनको अपीज कर रहा है। हाँ, तो ऐसे रेटोरिक बहुत, अ, इट्स वेरी मीनिंगफुल उनके लिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ, तो वो पैरेलल्स बहुत, अ, ऑब्वियस हैं बिटवीन, White nationalism contemporary white nationalism US में और Hindu nationalism so it sort of echoes दोनों रेटोरिक मिल जाते हैं।
हम्म हम्म। दोनों मिल जाते हैं। आ, लेकिन एक चीज़ जो बड़ी अजीब लगती है कि ये तमाम लोग वो हैं जो गए हैं अमेरिका नौकरी करने के लिए, वो मुल्क अलग है, वो एक हिंदू मुल्क नहीं है, वो घोषित तौर पर एक बाइबल को मानने वाला, फॉलो करने वाला मुल्क है, जहाँ पे उनको जॉब की और अपनी लाइफ की सिक्योरिटी मिली है और कोई भी वहाँ से वापस भारत नहीं आना चाहता। मतलब ये राष्ट्रवाद ऐसा नहीं है कि हम अमेरिका छोड़कर यहाँ पर आ जाएं, ऐसा तो नहीं होता है। तो फिर वहां पर क्या ये अपना गेटो बना हुआ है या सिर्फ वो अपने ही आ, क्योंकि नौकरी तो वो दूसरी जगह कर रहे हैं, दूसरे धर्म के लोगों से मिल भी रहे हैं।
हम्म।
मैं एनआरआईज की बात कर रही हूँ।
हाँ तो देखिए एक जनरलाइज स्टेटमेंट बहुत अनफेयर होगा क्योंकि बहुत सारे हेट्रोजीनियस ग्रुप्स हैं among Indian in the Indian diaspora too तो एक no statement can be just applied to all हाँ to all all Indian to the entire Indian diaspora but आप अगर एच एस एस जो है ऑर्गेनाइजेशन हिंदू स्वयं स्वयं सेवक संघ um, जो एनआरआई कम्युनिटी का आरएसएस है uh, उनमें आप अगर देखोगे um, उनका rhetoric exactly the same as uh, not exactly the same but बहुत सिमिलर टू वाइट नेशनलिज्म और उनका आप जो बोल रहे हैं uh, वो दूसरे मुल्क uh, के लोगों के साथ uh, मिल जुड़ते हैं उतना नहीं मिल जुड़ते हैं।
जी, निश्चित तौर पर। हिंदू संघ। हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि इनका कम्युनिटीज uh, बहुत पेरोकियल हैं। आप अगर जाओगे देखोगे कि बहुत कम नॉन इंडियंस रहते हैं वहाँ।
जहाँ रहते हैं वहां पर ज्यादातर इंडियंस ही हैं।
हाँ रहते हैं जहाँ पर शायद जहाँ काम करते हैं तो नहीं रहते हैं पर जहाँ वो आम, अपना घर है नहीं तो सोशल सर्कल्स जो है एक एको चेम्बर बन जाता है। क्योंकि मैं सिर्फ मेरे आम, ऐसे फ्रेंड्स से बात करूंगी जो मेरे जैसा आ, सोचते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो आम, अब जब ये होता है आपका जो सोच है वो मल्टीप्लाई होता है क्योंकि आप सिर्फ उन लोगों से बात कर रहे हो जो आपकी सोच में भी है। तो ये होता है आ, उस ग्रुप
हम्म हम्म हम्म। तो विविधता यानी डाइवर्सिटी नहीं आ पाती है आपके अप्रोच में।
नहीं।
हाँ, तो और दूसरा ये जो मोदी फैन क्लब्स हैं, खासतौर से क्योंकि अमेरिका में बहुत बड़े पैमाने पर दिखाई भी देता है, मोदी जी अभी जब गए थे तब भी बहुत भव्य दिव्य आयोजन हुए थे, तो इसकी जो तैयारी है, इनके जो लोग हैं, क्या वो उसी तरह की नफरत की बात होती है जैसी भारत में आपको दिखाई दे रही है?
मतलब कैसी नफरत?
जैसे मान लीजिए मुसलमानों से नफरत है, जैसे ईसाइयों से नफरत की बात यहाँ पर होती है, है ना?
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
अभी एक हेट स्पीच का दौर चला हुआ है भारत में, तो सवाल है कि इंडियन डायस्पोरा जो है वहां पर, वो बेसिकली क्या काम करता है?
हम्म। तो उनका बिगेस्ट काम है फाइनेंशियल एड तो डोनेशंस लेना फाइनेंशियल एड इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए एच एस एस में बहुत सारा पैसा है। पर आप अगर रेटोरिक के बात uh, कर रहे हो uh, तो हाँ हेट स्पीच तो है। पर क्यों इतना इजी हो गया अभी क्यों एम्बोल्डन हो गए ये लोग? क्योंकि इनके कम्युनिटी के बाहर भी जो रेटरिक हो रहा है जो एंटी मुस्लिम बातें हो रही है वो वो भी सेम है उनके रेटरिक के जैसे।
हम्म हम्म। तो वो अकेले नहीं है।
तो अकेले नहीं है। अरे व्हाइट हाउस में आ, ये बंदा है जो एक ही बात करता है मतलब ट्रंप के बारे में बात कर रही थी तो उनका आ, साहस बढ़ गया बढ़ गया है।
हम्म।
हाँ जो मैं पहले नहीं कह सकती थी सबके सामने अब कह सकती हूँ क्योंकि
अब वो पॉलिटिकली इनकरेक्ट नहीं है।
इनकरेक्ट नहीं है और और इतने पावरफुल लोग मेरे साथ हैं एक ही चीज बोल रहे हैं। और उनका ऐसा नैरेटिव है ये आप व्हाइट नेशनलिज्म में भी देखोगे कि उनको लगता है अरे एक्चुअली माइनॉरिटी तो हम हैं क्योंकि हम बोल नहीं सकते।
<laughs>
हाँ एक्चुअली विक्टिम तो हम हैं क्योंकि अगर तुम ये कहो कि हिंदू ने ये कहा कोई कुछ नहीं बोलेगा। हाँ और हिंदू लोग वैसे हैं कोई कुछ नहीं बोलेगा। पर अगर आप ये बोलो कि मुसलमान लोग ऐसे हैं सब पाउंस करेंगे। क्यों? ये हम हमको साइलेंस किया जा रहा है। तो आप अगर व्हाइट नेशनलिज्म रेटोरिक देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि वो लोग भी ये बोल रहे हैं कि अच्छा ये ब्लैक कम्युनिटी को देखो और आ, हम हमें देखो इनको जॉब्स मिल रहा है लैटिन अमेरिकन मैक्सिकन्स को जॉब मिल रहा है वो लोग हमारे ऊपर जो भी बात करे उनका अपीजमेंट हो रहा है क्योंकि वो बोल रहे हैं हाँ हम हम हिस्टोरिकल मिसट्रीटमेंट कर रहे थे उसके उनके साथ।
अच्छा।
पर अगर हम कुछ बोले ब्लैक कम्युनिटी के ऊपर मैक्सिकन्स के ऊपर लैटिन अमेरिकन के ऊपर हम हमारा रेसिज्म का छप्पा हो जाएगा। तो एक्चुअली हमको वो लोग आ, मतलब साइलेंस कर रहे हैं।
अच्छा।
और दूसरी बात यह है कि वो लोग इतना रिप्रोड्यूस कर रहे हैं कि उनका पॉपुलेशन
<laughs> मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हम भारत में नरेशन सुन रहे हैं।
हाँ आपको अभी लग रहा है ना कि बहुत सारे पैरेलल्स हैं।
हाँ क्योंकि मेजोरिटी यहाँ पर हिंदू है और आ, सबसे बड़ा स्लोगन यही है कि हिंदू खतरे में है और मुसलमानों के बच्चे इतने हैं कि आबादी इस साल में वो हिंदू से ऊपर हो जाएँगे।
जी।
बिल्कुल यही नरेशन यहाँ पर भी है।
जी और वहाँ बोलते हैं व्हाइट डिस्पोजेशन मतलब हमको डिस्पोजेस किया जा रहा है। मतलब वो लोग इसलिए इतना रिप्रोड्यूस कर रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि आ, कुछ दस साल बाद पाँच साल बाद उनका पॉपुलेशन मेजॉरिटी हो जाएगा। हाँ?
अच्छा वहाँ पे भी बिल्कुल यही है।
पूरा एकदम व्हाइट विक्टिमहुड व्हाइट डिस्पोजिशंस तो तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि बहुत आ, सारे पैरेलल्स हैं हिंदुत्व रेटोरिक में और व्हाइट नेशनलिस्ट रेटोरिक
एक चीज मैं और जानना चाहूँगी क्योंकि आप पढ़ाती हैं वहाँ पर फ्लोरिडा स्टेट यूनिवर्सिटी में पढ़ा रही हैं जो आपका विषय है वो भी समाज और उसके अलग अलग परतों से जुड़ा हुआ विषय है। ये जो इस्लामोफोबिक एक दौर है जो दिखाई देता है कि अमेरिका से लेकर पूरे यूरोप में यूरोप में भी एक बड़ा हिस्सा है कि मुसलमानों से, इस्लाम से नफरत करने वाला, ये इसकी क्या बड़ी वजह आपको दिखाई देती है? और क्या आपके जो स्टूडेंट्स हैं या जो स्टूडेंट कम्युनिटी है, जो यंग जनरेशन है, वो भी इससे प्रभावित है?
हाँ, तो अगर आप जनरली नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी को देखेंगे, एक अदराइजेशन होता है ना, ये हम लोग ऐसे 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 हैं, ये हमारा आइडेंटिटी है, और दूसरे लोग अदर कम्युनिटीज हमारे जैसे नहीं हैं। तो ये अदर को कैसे डिफाइन करोगे? यूजुअली रिलीजन से और स्किन कलर से।
हम्म।
सो um, इस्लाम हो गया एक मुस्लिम्स और um, और नॉन वाइट लोगों का एलियनेशन um, uh, किया जा रहा है।
हम्म।
uh, um,
जो रंग के आधार पे है, नस्ल के आधार, रेस है, हाँ, बर्थ के हिसाब से भी है।
हाँ, रंग के आधार पे है, रेस के आधार पे है, रिलीजन के, हाँ हाँ, तो उनको अदराइज किया जा रहा है।
हम्म।
तो जैसे आ, हम देखे हैं कि इस्लामोफोबिया स्पेशली 9/11 के बाद इंक्रीज, हाँ, पीक पर गया था।
पीक पर गया था। हम्म।
आ, उसके साथ अभी आ, हम ये भी देख रहे हैं कि एंटी ब्लैक जो रेटरिक हमेशा था, यूएस के पूरे हिस्ट्री में एंटी ब्लैक रेटरिक हमेशा था, पर बढ़ गया है। In the last since 2010 11 हम देख रहे हैं कि उसका uh, और भी ज्यादा बढ़ गया है। ये हम ये नहीं बोल रहे हैं कि अचानक से व्हाइट नेशनलिज्म आ गया है। Since the birth of the US white nationalism has always been part, उसके डीएनए में रहा है।
उसके डीएनए में रहा है।
uh, पर uh, ये, ये कुछ साल पहले um, और भी रीपैकेज्ड हो गया, नए से वो लोग पैकेज करके uh, ये रेटरिक स्प्रेड कर रहे हैं।
हम्म तो इस समय दोनों ही चीजें बढ़ी हुई हैं, इस्लामोफोबिया यानी इस्लाम और मुसलमानों से नफरत, और जो गैर गोरे लोग हैं उनसे भी नफरत, और उनको लग रहा है कि वो लोग ले रहे हैं,
जी। हाँ। हाँ। जी, दोनों साथ साथ। पर हम जो देखें ब्लैक लाइव्स मैटर के आ, आ, समय एंटी ब्लैक रेटरिक इतना बढ़ गया था कि हम इस्लामोफोबिक के बाद आ, हाँ, कम कम होने लगे, हम भी डिस्कशंस कम कर रहे थे क्योंकि आ, इतना सारा एंटी ब्लैक नए से एंटी ब्लैक रेटरिक बढ़ गया था।
कम होने लग गई थी।
पर अभी तो दोनों है।
दोनों ही है।
जी।
एक आखिरी चीज मैं आपसे जानना चाहूंगी कि क्या आपको लगता है कि जो इंडियन डायस्पोरा है, हालांकि वो एक रंग का नहीं है, लेकिन उसमें एक मेजॉरिटी हिंदुत्व और उग्र हिंदुत्व की तरफ है, इसमें कोई तब्दीली या क्रैक्स होने की कोई गुंजाइश लगती है या ये बहुत सॉलिड बेस है?
हाँ। वो तो बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, मुझे पता नहीं। uh, मुझे लगता है।
इंडिया में जैसे हो रहा है हम आ, हमारा एको चेम्बर जो है वो क्रैक करने से ये क्रैक होगा। Same thing with white nationalism मैं जो रिसर्च कर रही थी एक एक एंगल है मेरे रिसर्च में जहाँ मैं लोगों का पर्सनल वो बोलते हैं पर्सनल नेटवर्क एनालिसिस कि मैं आपको पूछूँगी आप किससे बात करते हो आपका फ्रेंड्स कौन है फैमिली कौन है और आपका वर्क प्लेस कौन है और उनका क्या एटीट्यूड्स है। तो मैं ये देखी थी कि मेरे मैं जो कम्युनिटी के साथ काम कर रही थी वाइट नेशनलिस्ट कम्युनिटी उनके सारे most of their social network homogeneous था।
हम्म।
सिर्फ आ, उन, और ऐसे था कि अगर मैं आ, एक कंपनी में काम करती हूँ जहाँ जहाँ के लोग मेरे आइडियोलॉजी से डिफरेंट है और मेरा पूरा परिवार और फ्रेंड्स दूसरे आइडियोलॉजी मेरे आइडियोलॉजी से है आ, मैं ये ट्राई करूँगी कि एक जने भी यहाँ से ये मेरे कोवर्कर्स से मिलाकात नहीं होगी। हाँ दोनों अलग अलग कॉन्शियसली मैं रखती हूँ।
अच्छा दोनों अलग अलग रहे
हाँ तो ये भी आ, आ, आप इंडियन डायस्पोरा अगर देखेंगे बाय द वे मैं बोलना चाहती हूँ मुझे मेरे पास मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं कि जो हिंदुत्व नहीं है।
हम्म।
बहुत सारे अमेरिका में है पर मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जो H S S H S S में है जो लोग N R I Modi supporters हैं हाँ?
हम्म हम्म।
तो वहाँ भी आप ये एको चेम्बर्स देखेंगे। तो मेरा ये मानना है कि वन वे टू डिसमेंटल ये is to crack the social network crack the echo chambers so शायद
ताकि उनका दूसरे सेक्शन से भी मुलाकात हो पता भी चले कि कैसे हैं क्या कर रहे हैं।
जी जी एब्सोल्युटली।
हम्म हम्म हम्म। चलिए अच्छी बात है क्योंकि भारत में भी इस तरह की कोशिश हो रही है एक अभियान भी चल रहा है कि मेरे घर आके तो देखो। तो उसमें ये अपील की जा रही है कि अलग अलग सेक्शंस के कास्ट के जेंडर के रिलीजन के लोग आए मिले जुले और ये कम से कम जो नफरत है आपस में ये मिटे। तो इस तरह की इनिशिएटिव वहाँ पर भी हो तो बहुत अच्छा है। न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.